हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। आइए क्लास एलेवेंथ की the portrait of a lady जो खुशवंत सिंह की जी के द्वारा लिखी गई है, इस कहानी को पढ़ते हैं, आगे कंटिन्यू करते हैं तीसरे पैराग्राफ से। तो आइए देखते हैं। माई ग्रैंड मदर, मेरी दादी माँ, एंड I वर, और मैं, वर मीन्स थे, गुड फ्रेंड्स अच्छे मित्र। मैं और मेरी दादी माँ अच्छे मित्र थे। My parents left me with her, my parents left me with her, my parent मेरे माता पिता, लेफ्ट छोड़ गए, मी मीन्स मुझे, विथ साथ, हर उनके। When they, when means जब, दे मीन्स वे, वेंट गए, टू लिव रहने के लिए, इन द सिटी शहर में। मेरे माता पिता जब शहर में रहने के लिए गए तो वे मुझे इनके साथ, दादी माँ के साथ छोड़ गए या दादी माँ के पास छोड़ गए। एंड और वी वर हम थे, कॉन्स्टेंटली लगातार, टुगेदर साथ, और हम लगातार सदैव हमेशा साथ रहते थे, और हम हमेशा साथ रहते थे। She used to walk, she used to walk, she means वह, used to walk, sorry used to wake, used to wake, wake means उठ जाना, वे उठ जाया करती थी या उठा दिया करती थी। मी मीन्स मुझे, she used to wake up, wake me up. Used होता है ये आदत से संबंधित होता है, जो चीज़ें बार बार हों उनको रोज़ जगाया करती थी वो। टू वेक मी अप मुझे जगा दिया करती थी। इन द मॉर्निंग सुबह में, वह मुझे सुबह में जगा दिया करती थी। एंड और गेट मी रेडी तैयार करती थी, और मुझे तैयार करती थी फॉर स्कूल, स्कूल के लिए। वह मुझे सुबह में जगा दिया करती थी, सवेरे जगा दिया करती थी और स्कूल के लिए तैयार करती थी। She said her morning prayer, she said her morning prayer, वह कहती थी अपनी सुबह की प्रार्थना को। In a monotonous sing, monotonous sing बेराग, मोनोटोनस मीन्स बेराग, बिना किसी राग के, नीरस।
वह अपने सुबह की प्रार्थना को बिल्कुल बेढंग तरीके से कहती थी, नीरस तरीके से कहती थी, कोई लय ताल नहीं रहती थी। Song while the song while she bathed and dressed me in the hope that I would listen and get to know it by heart. Monotonous sing song, वो नीरस या बिना लय के उस प्रार्थना को गाती थी, गाने प्रार्थना वाले गाने को गाती थी। व्हाइल मीन्स दौरान, जब शी बार्ड वह नहा नहलवाती थी, एंड ड्रेस्ड पहन पहनाती थी, कपड़े पहनाती थी, मी मीन्स मुझे, इन द होप इस आशा में, दैट की आई वुड लिसन मैं सुनूँगा, and get to know it by heart और मुझे सुन करके मुझे वो याद हो जाएगी, ठीक है, मेरे मन में मेरे दिल में उतर जाएगी, याद हो जाएगी। वह इस आशा में मुझे नहलाने के दौरान और कपड़े पहलान पहन पहनाने के दौरान उस गीत को गाती थी, वो इस आशा में कि ये सुन करके, इन्हें सुन करके मुझे याद हो जाएगा। आई लिसेंड मैं सुनता था, बिकॉज क्योंकि, मैं सुनता था बिकॉज क्योंकि आई लव्ड हर मैं उन्हें प्रेम करता था, मुझे अच्छा लगता था, हर वॉइस उनकी, उनके स्वर, उनकी आवाज़ मैं सुना करता था क्योंकि उनकी आवाज़ मुझे अच्छी लगती थी, उनकी आवाज़ मुझे अच्छी लगती थी। I but never, but means लेकिन, नेवर मीन्स कभी नहीं, बॉथर्ड ध्यान दिया या परेशान हुआ या चिंता किया, टू लर्न इट इसे सीखने के लिए, इसे याद करने के लिए। But never bothered to learn it लेकिन मैंने इसे याद करने की चिंता कभी नहीं की, कभी भी परेशान नहीं हुआ याद करने के लिए। Then she would fetched, then means तब, she would fetched, fetched means होता है खोजना, ठीक है, वह खोजना होता है। फिर जैसे आप कंप्यूटर में कोई चीज़ सर्च करते हैं तो वो लोडिंग लेता है या उस पर गोल गोल घूमने लगता है तो फेच करता है। कोई चीज़ आप जब सर्च करते हैं तो वो फेचिंग कहा जाता है। शी वुड फेच, वो खोजती थी, ले आती थी। मी माई वुडन स्लेट, मेरी लकड़ी की तख्ती, फिर वह मेरी लकड़ी की तख्ती लाती थी। विच मीन्स जिस पर, शी हैड ऑलरेडी वाश्ड, which means जिसे, जिसको, शी हैड ऑलरेडी वाश्ड, वह पहले से ही धुल दिया करती थी, धो दिया करती थी, एंड और प्लास्टर्ड विथ येलो चॉक, और प्लास्टर्ड मीन्स पोता हुआ, with yellow chalk, yellow means पीला, चाक मीन्स चाक या मिट्टी, और पील जो जिसे वह पहले ही धुल दिया करती थी और उस पर पीली मिट्टी का लेप लगा दिया करती थी या पीली मिट्टी पोत पोत दिया करती थी। ए टीनी अर्थन, टीनी मीन्स छोटा, अर्थन मीन्स मिट्टी का बना हुआ, इंक पॉट दवात, और एक छोटा मिट्टी का दवात, एंड ए रेड पेन और एक लाल कलम, एक छोटी सी मिट्टी की दवात और एक लाल कलम। टाई देम बांध देती थी, टाई देम बांध देती थी, टाई देम मीन्स उन्हें बांध देती थी, all in a bundle, all in a bundle, एक जगह एक बस्ते में बांध देती थी, ठीक है। And hand it to me, और मुझे पकड़ा दिया करती थी। वह एक छोटी मिट्टी की दवात और लाल पेन एक झोले में, एक बंडल में बांध दिया करती थी और मुझे उसे पकड़ा दिया करती थी। आफ्टर मीन्स बाद में, ए ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट मीन्स नाश्ता, of a thick, of a thick एक मोटी स्टेल चपाती, स्टेल चपाती, स्टेल मीन्स बासी, चपाती मीन्स चपाती रोटी। इसके बाद एक मोटी बासी रोटी, एक मोटी बासी रोटी विथ ए लिटिल बटर, जिस पर थोड़ा मक्खन लगा हुआ था, एंड जिस पर विथ ए लिटिल बटर एक थोड़े मक्खन के साथ, एंड शुगर और शुगर के साथ, चीनी के साथ, ठीक है, या शक्कर के साथ, स्प्रेड फैला हुआ आता था, ऑन इट इस पर। एक मोटी रोटी जिस पर थोड़ा मक्खन और शक्कर लगा हुआ होता था, एक बासी मोटी रोटी जिस पर थोड़ा मक्खन और शक्कर लगा हुआ था, होता था, उसका नाश्ता करके वी वेंट, हम जाते थे, टू स्कूल, स्कूल, हम स्कूल जाते थे। सी कैरीड, वह ले जाती थी, सेवरल कुछ, स्टेल चपातीस बासी रोटियां, विथ हर अपने साथ, फॉर द विलेज डॉग्स गांव के कुत्तों के लिए। वे अपने साथ गांव के कुत्तों के लिए कुछ, सेवरल मीन्स कुछ, बासी रोटियां ले जाती थी। अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पैरा है माई ग्रैंड मदर, मेरी दादी माँ। माई ग्रैंड मदर मेरी दादी माँ, ऑलवेज हमेशा, सदैव, वेंट जाती थी, to school school, with me मेरे साथ, बिकॉज क्योंकि, द स्कूल स्कूल, वाज था, अटैच्ड जुड़ा हुआ, पास, ठीक है, या साथ में, टू द टेम्पल मंदिर के। मेरी दादी माँ स्कूल मेरे साथ जाया करती थी क्योंकि स्कूल मंदिर से लगा हुआ था, मंदिर से सटा हुआ था, पास था, ठीक है। द प्रीस्ट पुजारी, द प्रीस्ट पुजारी, टॉट पढ़ाते थे, अस मीन्स हमें, द अल्फ़ाबेट वर्णमाला, एंड और, एंड और द मॉर्निंग प्रेयर और सुबह की प्रार्थना। पुजारी हमें वर्णमाला और प्रातःकालीन की सुबह के समय की प्रार्थना पढ़ाते थे, सिखाते थे। While the children sat in rows on either side of the veranda singing the alphabet और the prayers in a chorus. While means दौरान, द चिल्ड्रन बच्चे, एट इन रोज साथ बैठकर, लाइन में बैठकर, कतार में बैठकर, ऑन आइदर साइड दोनों तरफ, ऑफ द वरंदा, वरंदा के, बरामदा के, सिंगिंग गाते हुए, द अल्फ़ाबेट वर्णमाला और अथवा द प्रेयर प्रार्थना, इन ए कोरस साथ साथ। जब बच्चे दो कतारों में बैठकर बरामदे में दो कत, जब बच्चे बरामदे में दो कतारों में बैठकर वर्णमाला या प्रार्थना एक साथ बोलते थे, पढ़ते थे, माय ग्रैंड मदर मेरी दादी माँ, सैट बैठ जाती थी, inside reading the scriptures, inside means अंदर, रीडिंग पढ़ती थी द स्क्रिप्चर्स धार्मिक धार्मिक विषयों को, धार्मिक किताबों को। उस समय मेरी दादी माँ अंदर बैठकर धार्मिक पुस्तकों को पढ़ती थी। व्हेन जब we had both finished, when means जब, वी हैड बोथ हम दोनों, फिनिश्ड समाप्त कर चुके होते थे, जब हम दोनों अपना काम समाप्त कर चुके होते थे, we would walk, we would walk back together, we would walk, walk हम चलते थे या चलते थे, वॉक बैक टुगेदर साथ, बैक मीन्स फिर वापस, टुगेदर साथ साथ, फिर हम वापस साथ साथ चलते थे। दिस टाइम इस समय, द विलेज डॉग गांव के कुत्ते, वुड मीट अस हमसे मिल जाते थे, हमसे मिलते थे, us at, at the temple, इसके आगे है टेम्पल, तो कुत्ते इसके आगे क्या है इसमें, आ-, आगे मंदिर के पास हमसे मिलते थे। नेक्स्ट देखते हैं टेम्पल डोर, मंदिर के दरवाजे पर। गांव के कुत्ते हमें या हम लोगों से मंदिर के द्वार पर मिलते थे। दे फॉलोड अस, वे हमारा पीछा करते थे। दे मीन्स वे, फॉलोड मीन्स पीछा करते थे, अस मीन्स हमारा, टू आवर होम हमारे घर तक। ग्रोविंग बढ़ते हुए, एंड फाइटिंग लड़ते हुए, विथ ईच अदर एक दूसरे से, फॉर चपातीज रोटियों के लिए, we threw them, we threw हम फेंक देते थे, टू देम उनके लिए। कुत्ते हमारे साथ साथ हमारे घर तक चलते थे गुर्राते हुए, और किसके लिए गुर्राते थे, लड़ते थे, रोटियों के लिए, रोटियों के लिए आपस में गुर्राते लड़ते हुए हमारे घर तक आते थे। आगे है व्हेन मीन्स जब, माय पेरेंट्स मेरे माता पिता, वर थे, कंफर्टेबली आराम से, सेटल्ड स्थापित हो गए, ठीक है, या बस गए, इन द सिटी शहर में। जब मेरे माता पिता शहर में आराम से बस गए, they sent for us, they sent for us तो हमें भी बुला लिए। दे मीन्स वे, सेंट फॉर अस हमें बुला लिए, तब हमें भी वे बुला लिए।
That was, यह था, a turning point, a turning point एक मोड़ का बिंदु। तब यह एक मोड़ का बिंदु था। इन आवर फ्रेंडशिप, हमारी मित्रता में। तब यह हमारी मित्रता में एक मोड़ का समय था या एक मोड़ था। यह हमारी मित्रता में एक मोड़ था। एल्दो यद्यपि, वी शेयर्ड, वी शेयर्ड हम रहते थे, the same room, the same room एक ही रूम में। यद्यपि हम एक ही रूम में रहते थे, माई ग्रैंडमदर मेरी दादी माँ, लो no longer came, no longer came अब नहीं आती थी, नो लॉन्गर केम अब नहीं आती थी, to school, school with me मेरे साथ। यद्यपि हम एक साथ एक ही कमरे में रहते थे, फिर भी मेरी दादी माँ अब मेरे साथ स्कूल या विद्यालय नहीं आती थी। आई यूज टू गो, मैं जाया करता था, to an an English school, एक अंग्रेजी विद्यालय में। मैं एक अंग्रेजी विद्यालय में जाया करता था। इन ए मोटर बस, एक मोटर बस में बैठकर। मैं बस के द्वारा या बस में बैठकर अंग्रेजी स्कूल में जाया करता था। देयर वर वहाँ थे, नो डॉग्स कोई कुत्ते नहीं, इन द स्ट्रीट गलियों में सड़कों पर। And she took to feeding sparrows, she took उन्होंने शुरू कर दिया या टू फीडिंग खिलाना, स्पैरो गौरैया या चिड़ियों को। In the country yard of our city house, in the country yard means आंगन, ऑफ आवर सिटी हाउस हमारे शहर के घर में। वहाँ पे गलियों में कोई कुत्ते नहीं थे और उन्होंने चिड़ियों को घर के आंगन में चिड़ियों को खिलाना शुरू कर दिया था। आगे बढ़ते हैं। As the years rolled, as the years rolled, as the years rolled वर्षों बीत गए। By we saw less of each other, by less, by we saw less of each other वर्षों बीतते गए, बाई we saw less, हम मिलते थे कम, ऑफ ईच अदर एक दूसरे से, हम एक दूसरे से कम मिलते थे। For some time, for some time she continued, for some time कुछ समय तक, शी कंटिन्यूड उन्होंने जारी रखा, टू वेक मी अप मुझे जगाना, and get me ready for school और स्कूल जाने के लिए तैयार करती रही। कुछ समय तक उन्होंने मुझे जगाया और स्कूल के लिए तैयार करती रही, विद्यालय जाने के लिए तैयार करती रही। When I came back, जब मैं वापस आता था, शी वुड आस्क्ड मी, वह मुझसे पूछती थी, what means क्या, द टीचर अध्यापक, हैड टॉट मी मुझे पढ़ाए है। जब मैं वापस आता था वह मुझसे पूछती थी कि अध्यापक ने, टीचर ने मुझे क्या पढ़ाया। I would tell her, I would tell her English word, I would tell her मैं उन्हें बताया करता था, इंग्लिश वर्ड अंग्रेजी के शब्द, एंड लिटिल थिंग्स और कुछ बातें, of western side, western science पश्चिम के विज्ञान के। मैं उन्हें कुछ अंग्रेजी के शब्द और कुछ पश्चिम के विज्ञान के बारे में बताया करता था, एंड लर्निंग और पाठ के बारे में, द लॉ ऑफ ग्रेविटी गुरुत्व के नियम के बारे में, Archimedes, Archimedes principle, Archimedes, Archimedes के सिद्धांत नियम के बारे में, द वर्ल्ड बीइंग राउंड कि दुनिया गोल है और पृथ्वी गोल है, ये सब उन्हें ईटीसी इत्यादि ये सब बताया करता था। जब मैं वापस आया करता था तो वह मुझसे पूछती थी कि स्कूल में, विद्यालय में अध्यापक ने क्या पढ़ाया है, तो मैं उन्हें कुछ अंग्रेजी के शब्द और कुछ पश्चिम के विज्ञान के और उसके पाठ के बारे में बताया करता था, जैसे गुरुत्व का नियम, आर्किमिडीज का सिद्धांत और धरती के गोल होने की बातें बताया करता था। दिस मेड, ये बना देता था, हर अनहैप्पी उन्हें नाखुश, ये सब वो सुन करके दुखी हो जाती थी। She could not help me, she could not help me वह मेरी सहायता नहीं कर सकती थी, विथ माई लेसन मेरे पाठों के बारे में, वह मेरे पाठों में मेरी सहायता नहीं कर पाती थी, नहीं कर सकती थी। शी डिड नॉट बिलीव, वह उन्हें विश्वास नहीं था, in thing, in the things इन बातों में, दे टॉट at the English school, जो मुझे अंग्रेजी स्कूल में पढ़ाए जाते थे, वह उन सब बातों पर विश्वास नहीं करती थी। एंड वी डिस्ट्रेस्ड, एंड और वी डिस्ट्रेस्ड दुखी हो जाया करती थी। And we distressed, distressed sorry and was distressed और दुखी हो जाया करती थी। दैट की देयर वाज नो टीचिंग, कि वहाँ पर नहीं सिखाया जाता है अबाउट गॉड, भगवान के बारे में, एंड द स्क्रिप्चर्स और धार्मिक विषयों के बारे में। वह इस बात पर दुखी हो जाती थी कि विद्यालय में ईश्वर और धार्मिक ग्रंथों के विषय में कुछ नहीं पढ़ाया जाता था। वन डे, एक दिन, आई अनाउंस्ड, मैंने घोषणा किया, दैट कि we were being given music lessons, that means कि वी वर बीइंग गिवन, हमें सिखाया जा रहा है, हमें बताया जा रहा है म्यूजिक लेसन्स, संगीत के, संगीत के पाठ या संगीत सिखाया जा रहा है। एक दिन मैंने उन्हें बताया कि हमें संगीत, संगीत सिखाया जा रहा है। शी वाज वेरी, वह बहुत डिस्टर्ब्ड, परेशान हो गई, वह बहुत ज़्यादा परेशान हो गई, वे बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। टू हर, उनके अनुसार, म्यूजिक, संगीत, had lewd association, had lewd association, lewd association अशोभनीय चीज़ों में से संबंध है, ठीक है, अशोभनीय बातों से संबंधित है, अशोभनीय चीज़ों, चीज़ों से संबंधित है। इट वाज, यह था, the monopoly, the monopoly of harlots and beggars and not meant for gentle folk. It was her monopoly, उनका सिद्धांत था, उनका मतलब था कि हर-, harlots and beggars, harlots and beggars, वेश्याओं और भिखारियों का, उनका मतलब था कि संगीत जो है वेश्याओं और भिखारियों से संबंधित है, भिखारियों का एकाधिकार है, मोनोपोली एकाधिकार है। And not meant for gentle folk, and not meant for gentle folk, और यह भले लोगों के लिए इसका कोई मतलब नहीं है, और भले लोगों के लिए संगीत का कोई मतलब नहीं, उनसे उसका कोई संबंध नहीं है। शी सेड नथिंग, उन्होंने कुछ नहीं कहा, बट हर साइलेंस, बट हर साइलेंस, उनके ना बोलने का मींट अर्थ डिसअप्रूवल, अस्वीकृति थी, नाराज़गी थी। लेकिन उनके ना बोलने का, उनके चुप रहने का अर्थ यह था उनकी नाराज़गी थी, उनकी असहमत थी। She rarely talked to me after that. She rarely, वह कभी-कभी, उसके बाद शी रेयरली वह कभी-कभी टॉक्ड बातें करती, टू मी मुझसे, आफ्टर दैट उसके बाद, उसके बाद वह मुझसे कभी-कभी बातें करती थी। इसके आगे हम पढ़ेंगे अगले वीडियो में। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।